एक्जाम तक चैनल आप सभी का हार्दिक स्वागत करता है नमस्कार दोस्तों मैं हूँ अंकित मिस्र और आप देख रहे हैं एक्जाम तक दोस्तों आपके अपने एक्जाम तक चैनल पर मैं आप सभी का एक बाल फिर्ट से स्वागत करता हूँ यहाँ पर दोस्तों आज हम जीके के एक important class में आज यह तैय करने वाले हैं कि बिश्टो की कुछ पुरा प्रमुख देश नगर की पुराने नगर हैं उनके पुराने नाम क्या थे और अब उसके नाम क्या हुए है दोस्तों बहुत important यह है आपका आज का यह क्योंकि यहाँ से वीडियो काफी important है और आपको मैत इतिहास इन सब की अगर तगड़ी तयारी करनी है तो आपको कुछ ने करना है नीचे जाना है आप थोड़ा सा नीचे आएंगे वहाँ पर देखिए आपके स्क्रीन पर लिखा राएका रेड में subscribe बटन जाकर चैनल को subscribe कीजिए और हमसे जोड़ जाईये यहां पर आपको प्रकार के video मिलते रहेंगे चलिए दोस्तों अज का वीडियो स्वरू करते हैं तो देखिए दोस्तों आज का जो हमारे video है इसमें आपको इस तरफ नए नाम रहेंगे इस तरफ पुराणी नाम जैसा कि मैंने लिख दिया है तो नए नए है और उसके पुराणा नाम क्या थे यहां से मैं कुश्चन कई बार बनते रहें तो चली देखते हैं दोस्तों पहला है म्यामार पहला है म्यामार तो म्यामार का यह नया नाम है म्यामार तो इसका पुराणा नाम क्या था इसका पुराणा नाम था वर्मा वर्मा तो दोस्तों कुछन मनता है कि म्यामार का पुरान नाम क्या था तो बर्मा था समझ लीजिए दोस्तों अगर म्यामार को आपकी राजधानी पूछे म्यामार की राजधानी आप से पूछे तो आपको लगाना है नाय पियाटा नाय पियाटा जो है ओ म्यामार की राजधानी है और पुरान नाम पुछी तो इसका पूरान नाम बरमा था अगला है यांगून अगला है यांगून तो इसका पूरान नाम था रंगून दोस्तों आपको याद होगा जो 1857 अगर आपने पढ़ा है इडिहास को तो जो अठार के सामार की क्रांती हुई थी वो शोतंतरता संगराम हुआ था उसमें जो बहादूर साजफर जब हार गय थी यहां से तो उनको रंगोन में ही फगाजया गया था और यहीं पर जाकर उनकी मृत्यू हो गई थी चलिए दोस्तों आगे चलते हैं अगला है इरान अगला है इरान दोस्तों अगर आपको इरान की राधानी पुछे तो इरान की राधानी होती है तेहरान इरान के राधानी तेहरान और आप से पुरान नाम कोशित तो परसिया परसिया उसका पुरान नाम है किसका इरान का इरान का पुरान नाम परसिया दोस्तों काफी इंपोर्टेंट है इरान भी और इराग भी दोनों आपको पताने जा रहा हूं दोनों इंपोर्टेंट है इस पूरी वीडियो का सबसे important question आपको है इराख बहुत बार कुशन रिप्याइट है तो बहुत बार कुशन रिप्यटर रहे एराख का पूरान नम क्या था तो इराख का पुरान नम था मेसो पूटामिया मेफ़ो पूटामिया पूशे कि मेसोटामिया को आपके चाहिए ताइवान अगला है ताइवान तो ताइवान का जो नाम क्या था ताइवान का पुराना नाम क्या था तो फार्मोशा फार्मोशा जो है ताइवान का पुराना नाम था आपको सभी को याद करना है सभी को लिखना है ठीक है दोस्तों अगला है थाइलेंड अगला है थाइले सभी को आपको पता है फिर मैं यहाँ पर आपको दिखा जी आ हूं तो यह हाथियां होती है । दोस्तों उम्मीद कर रहा हूँ कि आपको यह वीडियो पसंद आता रहा होगा जेतना चल रहा है आपको अच्छा समझ में आ रहा है तो अगर आपको वीडियो पूरा वीडियो कर देखेंगे आपको अच्छा लागी कर तो हमें कमेंट चरूर करती है चलिए दोस्तों वागे चालते हैं अगला है जिम बाब्वे बहुत लोग जिम बाब्वे कहते हैं लेकिन दोस्तों इसका नाम है जिम बाब्वे जिम बाब्वे नहीं जिम बाब्वे तो जिम बाब्वे है इसका आप से पूछे नाम पुराण नाम क्या था तो आपको लगा पुरान नाम क्या था तो बीजिंग का पुरान नाम है पिकिंग बीजिंग एक सहार है बहुत थी परसिद्ध सहार है तो प्रमुक्सहार है तो इसका पुरान नाम पूसकता है आपसे तो पिकिंग था और जिंबाब्यों का दक्षण रोडेशिया ठीक है ताइवान का फार्म नाम था डाहूमी का पुरान नाम था चला स्था लπάा है बोचिछ वाना अगला अक्षिब भुथ्वाना भी इसका पुछे तो आपको लगाना है मैं से अफिध के पुछेगा पुराने से नया पुराणे देखर आपसे नया पूछेगा या फिर आपको नया देकर पूरा ना पूछेगा तो दोनों प्रकारते इसको याद कर लीजिए चलिए दोस्तों आज के लिए बतना ही अगले वीडियो में फिर होगी मुलाकात अगर चीके की बहुत सारी वीडियो और देखना चाहते हैं तो कमेंटर बाक्स में है इसको सेयर करती चीए तो चलिए दोस्तों आज चलते हैं फिर अगले वीडियो में मुलाकात होगी बाबाए